नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने दस हजार युवक युवतियों को सौंपे नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को चाईबासा के टाटा कॉलेज मैदान में आयोजित प्रमंडलीय रोजगार मेले में विभिन्न संस्थानों एवं कंपनियों के लिए चयनित युवक युवतियों को ऑफर लेटर सौंपते हुए कही कि Jharkhand के 23 साल के इतिहास में पहली बार निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय युवक युवतियों को नौकरी देने का काम हमारी सरकार कर रही है। इसकी शुरुआत चाईबासा प्रमंडल से आज की गई। कोल्हान के दस हजार युवक युवतियों को नियुक्ति के लिए ऑफर लेटर देना मील का पत्थर साबित होगा। दस हजार में से नौ हजार पाँच सौ यहीं के आदिवासी मूलवासी हैं। Tata steel, Tata Cummins, L N T, Tata Motors, L I C जैसी बड़ी कंपनियों में ये काम करेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि उनकी सरकार राज्य में आदिवासी मूलवासियों को अधिक से अधिक रोजगार दिलाने के लिए लगातार काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि उनकी सरकार ने एक कानून बनाया है जिसमें निजी क्षेत्र के संस्थानों में भी पचहत्तर फीसदी स्थान यहीं के स्थानीय लोगों को मिलेगा। वहीं सीएम ने आगे कहा है कि आप किसी भी कंपनी में जाएंगे वहां आपको नौकरी मिलेगी। जो पढ़े लिखे हैं या जो नहीं भी पढ़े लिखे हैं उनके लिए भी सरकार रोजगार के अवसर मुहैया करा रही है। उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय नीति को लाकर रहेंगे Cm Hemant. Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चाईबासा में आयोजित प्रमंडलीय रोजगार मेले में ऑफर लेटर वितरण समारोह को संबोधित करने के दौरान विपक्ष पर सरकार को अस्थिर करने और विधायकों को परेशान करने का आरोप लगाया। वहीं मुख्यमंत्री ने कहा है कि हम उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति लाने का प्रयास कर रहे हैं, मगर विपक्ष ने हमें रोकने का प्रयास किया। चिंता मत करें, हम रुकेंगे नहीं, बल्कि और मजबूती के साथ कानून बनाएंगे। हेमंत सोरेन ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि केंद्र का Jharkhand के साथ सौतेला व्यवहार हो रहा है। एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए हमारा केंद्र के पास बकाया है, इसकी एवज में छत्तीस करोड़ रुपए भी नहीं दिए। हमें बाजार से महंगे दाम में अनाज खरीद कर लोगों को देना पड़ रहा है। Jharkhand के सहायक पुलिसकर्मियों को दो वर्ष के अवधि विस्तार। Jharkhand के सहायक पुलिसकर्मियों को दो वर्ष का अवधि विस्तार मिलेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को चाईबासा में आयोजित प्रमंडलीय रोजगार मेले में ऑफर लेटर वितरण समारोह को संबोधित करने के क्रम में यह घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सहायक पुलिसकर्मियों के भविष्य को लेकर सरकार चिंतित है और इस दिशा में जल्द ठोस निर्णय लिए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य की सवा तीन करोड़ की आबादी की सेवा करने का सरकार ने संकल्प ले रखा है। इस दिशा में काफ़ी कम समय में हमने कई ऐसे निर्णय लिए हैं जो राज्य को आगे बढ़ा रहे हैं। जन कल्याण से जुड़ी योजनाएं अब धरातल पर उतर रही है और उसका असर भी दिख रहा है।
ई नाम पोर्टल से खाद्य सामग्री की खरीद बिक्री में धनबाद देश में नंबर वन। केंद्र सरकार के ई नाम पोर्टल के खाद्य सामग्री की खरीद बिक्री में धनबाद देश में नंबर वन है। इस पोर्टल से देश के चौदह राज्य खरीद बिक्री कर रहे हैं। इन राज्यों में Jharkhand अव्वल है। Jharkhand में रामगढ़ दूसरे, गढ़वा तीसरे और कोडरमा चौथे स्थान पर हैं। पोर्टल से धनबाद ने अखरोट, संतरा, सेब, केसर, आलू और प्याज की सर्वाधिक खरीद बिक्री की है। धनबाद ने एक करोड़ एक लाख पचासी हज़ार रुपये का कारोबार किया है। वहीं रामगढ़ ने सत्रह लाख एक हज़ार रुपये का, वहीं गढ़वा ने छः लाख पंचानवे हज़ार रुपये का और कोडरमा ने पाँच लाख तीन हज़ार रुपये का कारोबार किया है। बता दें, केंद्र सरकार के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने ट्वीट कर बताया है कि उत्तराखंड ने ई नाम पोर्टल से निन्यानवे क्विंटल सेब का पहला अंतर मंडी व्यापार सफलतापूर्वक पूरा किया है। रजनीकांत से मिलने से नहीं रोक सकी कांग्रेस एमएलए अंबा प्रसाद। सुपरस्टार रजनीकांत पिछले दो दिनों से Jharkhand के दौरे पर थे। Jharkhand के दौरे पर आए रजनीकांत जहां गुरुवार को अचानक से मां छिन्नमस्तिका के मंदिर रजरप्पा पहुंच गए थे, तो वहीं इस दौरान उन्होंने Ranchi और आसपास के कई इलाकों का भ्रमण किया। योगदान संघ आश्रम में जहां उन्होंने ध्यान लगाया, तो वहीं Ranchi के होटल रेडिसन ब्लू में उन्होंने रात काटी। रजनीकांत के फैंस लगातार उनसे मुलाकात करने की बात जोहते रहे, लेकिन रजनीकांत अपने दो दिनों के दौरे पर कभी मीडिया के सामने नहीं पहुंचे। इसी बीच बड़का गांव से कांग्रेस की विधायक अंबा प्रसाद ने होटल रेडिसन ब्लू में उनसे मुलाकात की। मुलाकात के बाद उनकी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। Jharkhand में शिक्षकों के छब्बीस हज़ार एक पदों पर भर्ती शुरू। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने राज्य में प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती के लिए आयोजित होने वाली Jharkhand प्रशिक्षित प्राथमिक शिक्षक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस परीक्षा के जरिए राज्य में प्रारंभिक विद्यालय में स्नातक एवं इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य के विभिन्न पदों पर ऑनलाइन आवेदन अब सात सितंबर 2023 तक किए जा सकेंगे। आयोग की ओर से जारी नोटिस के अनुसार ऑनलाइन आवेदन आठ आठ दो हज़ार तेईस से सात नौ दो हज़ार तेईस तक किए जा सकते हैं। हालांकि आवेदन 16 अगस्त से शुरू हो सके हैं। अभ्यर्थियों को सलाह है कि आवेदन करने से पहले पूरा भर्ती नोटिफिकेशन को डायरेक्ट लिंक के द्वारा जरूर देख ले। परिवहन सचिव से मिला चैम्बर ऑफ कॉमर्स का शिष्टमंडल। राज्य में ऑटो एक्सपो के आयोजन को लेकर Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने परिवहन सचिव कृपानंद झा से शुक्रवार को मुलाकात की। प्रोजेक्ट भवन में परिवहन सचिव से हुई मुलाकात के दौरान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदस्यों द्वारा ऑटो एक्सपो आयोजित कराने का आग्रह किया गया है। साथ ही एक्सपो में रोड टैक्स हॉलीडे की मांग रखी गई। छत्तीसगढ़ में संपन्न हुए एक्सपो का हवाला देते हुए शिष्टमंडल ने इसके आयोजन से राज्य सरकार के राजस्व में अतिरिक्त वृद्धि होने के साथ साथ जीएसटी मद में भी सरकार को अप्रत्याशित फायदा होने की बात कही है। चैम्बर अध्यक्ष किशोर मंत्री के नेतृत्व में परिवहन सचिव से मुलाकात करने पहुंचे प्रतिनिधिमंडल में उपाध्यक्ष आदित्य मल्होत्रा भी शामिल थे।
पूजा सिंघल मामले में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई सुनवाई। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल के केस में शुक्रवार को ईडी की विशेष अदालत में सुनवाई हुई, जिसमें गवाहों की पेशी की गई। गवाही के बाद और दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद कोर्ट ने अगली तारीख 28 अगस्त को मुकर्रर कर दी है। बता दें, मनरेगा घोटाला और आय से अधिक संपत्ति मामले के आरोपी निलंबित आईएएस पूजा सिंघल के मामले में शुक्रवार को Ranchi की ईडी कोर्ट में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई हुई। इस दौरान पूजा सिंघल केस में गवाहों की पेशी हुई। मिली जानकारी के अनुसार गवाहों की पेशी होने के बाद न्यायाधीश प्रभात कुमार की अदालत में दोनों पक्षों के वकीलों ने अपनी अपनी दलीलें रखी। दोनों पक्षों की दलीलों को सुनने के बाद ईडी के विशेष न्यायालय के न्यायाधीश ने 28 अगस्त को अगली तारीख मुकर्रर की है। नई एंबुलेंस मुख्यालय में ही पड़ी रह गई, मुख्यमंत्री ने दिखाई थी हरी झंडी। Jharkhand की जनता को इमरजेंसी की स्थिति में इलाज कराने में कोई मुश्किल न हो, इसके लिए 206 नए 108 एंबुलेंस की खरीदारी की गई। इसे खुद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने हरी झंडी दिखाकर राज्य की जनता के लिए रवाना किया था, लेकिन इनमें से कई एम्बुलेंसें जनता की सेवा के बजाय स्वास्थ्य मुख्यालय में ही पड़ी हुई है। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने 5 जुलाई 2023 को नामकुम के स्वास्थ्य मुख्यालय से ही हरी झंडी दिखाकर 206 नए 108 एंबुलेंस को जनता की सेवा में समर्पित किया था। कुआँ धंसान मामला में सभी शव निकाले गए। Ranchi से सटे सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में हुए कुआँ धंसान हादसे में रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा कर लिया गया है। यह रेस्क्यू ऑपरेशन करीब 20 घंटे तक चला। इस दौरान मिट्टी में दबे सभी छह लोगों को शव बाहर निकाल लिया गया है। बता दें, सिल्ली विधानसभा क्षेत्र के पिस्का गाँव में कुआँ धंसान के बाद शुरू किया गया रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो चुका है। एनडीआरएफ की टीम की मदद से सभी छह लोगों के शव को निकाल लिए गए हैं। इस घटना से पूरे गाँव में चीख पुकार मची हुई है। एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में होगी सीबीआई जांच। Jharkhand के साहेबगंज से जुड़े एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले की जांच अब सीबीआई करेगी। हाईकोर्ट के जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की अदालत ने शुक्रवार को इस मामले से जुड़ी विजय हांसदा की याचिका पर सुनवाई करते हुए आदेश दिया। वर्तमान में ईडी इस मामले की जांच मनी लॉन्ड्रिंग के तहत कर रही है। इस केस में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के बरहेट विधानसभा के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा समेत चार आरोपी जेल में हैं। अदालत ने सीबीआई को एक माह में प्रारंभिक जांच पूरा करते हुए रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। अपने आदेश में अदालत ने कहा है कि सीबीआई साहेबगंज में अवैध खनन के साथ साथ विजय हांसदा के उन आरोपों की भी जांच करेगी जिसमें उनके नाम से हाई कोर्ट में कैसे याचिका दाखिल की गई है। Jharkhand के जामताड़ा में अब तक नौ ट्रेनों का करवाया ठहराव, सांसद सुनील। Jharkhand में जामताड़ा वासी अब इस रास्ते से गुजरने वाली ट्रेनों को बस टकटकी लगाकर निगाहें नहीं रखेंगे, बल्कि यह ट्रेनें रुकेंगे भी और यहाँ की जनता को इन ट्रेनों का लाभ भी मिलेगा।
मैंने अपने साढ़े चार साल के कार्यकाल के दौरान पिछले कुछ दिनों के दौरान ही नौ ट्रेनों को जामताड़ा रेलवे स्टेशन पर ठहराव दिलाने का काम किया है। यहाँ की जनता से आज वादा करता हूँ कि इस रास्ते से वंदे भारत ट्रेन भी गुजरेगी तो यहाँ की जनता सिर्फ इसे निगाहें नहीं बल्कि इस रास्ते से वंदे भारत गुजरेगी तो रुकेगी भी। इसके लिए मुझे जो भी कुछ करना होगा मैं सारी प्रक्रिया पूरी करवाने को तैयार व तत्पर हूँ। ये बातें शुक्रवार को dumka सांसद सुनील सोरेन ने विभूति एक्सप्रेस और एर्नाकुलम एक्सप्रेस ट्रेनों के जामताड़ा रेलवे स्टेशन पर ठहराव के मौके पर कही है। हजारीबाग के बरकट्टा में पुलिस व ग्रामीणों के बीच झड़प। हजारीबाग जिला अंतर्गत बरकट्टा के कोनहारा कला गांव में बरकट्टा थाना पुलिस और ग्रामीणों के बीच हुई झड़प में दर्जनों पुलिसकर्मी घायल हो गए। बताया गया है कि गुरुवार की रात बरकट्टा थाना प्रभारी दिनेश कुमार दल बल के साथ एक आरोपी को पकड़ने कोनहारा कला गांव गए थे। इसी बीच पुलिस और ग्रामीणों के बीच झड़प हो गई, जिसमें थाना प्रभारी समेत चौदह पुलिसकर्मी घायल हो गए। बता दें, बरकट्टा थाना कांड संख्या एक सौ चौबीस बाई तेईस और एक सौ छत्तीस बाई तेईस के प्राथमिक अभियुक्त ग्राम कोनहारा कला निवासी ताज अंसारी पिता इसराइल अंसारी को बरकट्टा थाना पुलिस गुरुवार की देर रात गिरफ्तार करने पहुंची थी। सिमडेगा में भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त। सिमडेगा जिला अंतर्गत बानो प्रखंड में बुधवार की रात से ही हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बानो प्रखंड की सोय पंचायत के बेलकोना जाने वाली नदी पर बना लकड़ी का पुल पानी के तेज बहाव में बह गया, जिससे एल्ला खेल मैदान से लौट रहे खिलाड़ी व ग्रामीण रास्ते में फंस गए। खिलाड़ियों व ग्रामीणों को रात भर महाबुआंग स्टेशन में रात बितानी पड़ी। वहीं मालूम हो कि सोय पंचायत के बेलकोना गांव जाने के लिए बेलकोना नदी में लकड़ी का पुल बनाया गया है। पानी का बहाव कम होने पर सभी अपने घर रवाना हुए। पचास हजार विद्यार्थियों का खोलना है डाकघर में खाता। Jharkhand की राजधानी Ranchi के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले पचास हजार विद्यार्थियों का खाता डाकघर में खोलना है, लेकिन बीते पाँच माह में मात्र इक्कीस सौ विद्यार्थियों का ही खाता खुल सका है। इसी वजह से विद्यार्थी सरकारी योजना के तहत मिलने वाली राशि से वंचित हैं। शिक्षा विभाग ने स्कूलों के इस रवैये पर नाराजगी व्यक्त की है। साथ ही जल्द से जल्द विद्यार्थियों का खाता खुलवाने का निर्देश दिया। हाल ही में विभाग की ओर से समीक्षा बैठक की गई थी, जिसमें कार्य की संतोषजनक प्रगति नहीं होने पर अधिकारियों ने चिंता जताई थी। इसके बाद सभी प्राचार्यों, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारियों, संकुल साधन सेवियों और पोस्टल विभाग के अधिकारियों को पत्र लिखकर छात्रों का खाता खुलवाने में सहयोग करने के लिए कहा गया है। धन्यवाद।